नमस्कार सभी साथियों को। तो आज अपन राजस्थान CHO की एक और क्लास लेके आए जिसके अंदर क्या है कि आपको जो जितने भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसके अंदर अपन डिस्क्राइब करेंगे और एक्सप्लेन से पढ़ेंगे अच्छे से। तो आज एक नई क्लास के साथ जो राजस्थान CHO का जो राजस्थान CHO जो एग्जाम है, ठीक है, राजस्थान CHO 3 मार्च को जो एग्जाम है उसके अकॉर्डिंग अपन ने क्लास लेके आए हैं जिसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैंने तैयार किए हैं। तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या होता है। ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन है what are the nutritional related services provided to nursing mother and pregnant women. ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन सी सर्विस है, ठीक है, इनमें से कौन सी सर्विस है जो अपन क्या करते हैं एक प्रेग्नेंट किसको, नर्सिंग मदर को, नर्सिंग मदर को और प्रेग्नेंट वुमेन को, वुमेन को क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, अब इनमें से ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन क्या है, फर्स्ट ऑप्शन है सप्लीमेंट्री फीडिंग, उसके बाद THR take home rations, option C है ग्रोथ मॉनिटरिंग और ऑप्शन डी है supplementary feeding and growth monitoring. तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, देखो ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्या है कि जैसे ऑप्शन क्या कह रहा है, पहला सप्लीमेंट्री फीडिंग, ठीक है, सप्लीमेंट्री फीडिंग के अंदर अपन जानेंगे। सबसे पहले अपन देखते हैं कि इसके अंदर जो ये क्वेश्चन है इसके अंदर लिखा हुआ है कि सप्लीमेंट्री फीडिंग क्या होती है। जब भी कभी किसी मदर को किसी न्यूट्रिशनल की कमी होती है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग जो सप्लीमेंट दिया जाता है उसको बोलते हैं सप्लीमेंट्री फीडिंग। ग्रोथ मॉनिटरिंग कि उसकी बार बार ग्रोथ चेक करना, ठीक है, और उसके बाद सप्लीमेंट्री फीडिंग देना और उसके साथ में ग्रोथ चेक करना, ठीक है। ये चार ऑप्शन दिए गए, इनमें सबसे पहला आंसर मैं बता दूं आपको, आंसर इसका होगा, इसका आंसर होगा T H R, T H R, ठीक है। अब टी एच आर का अर्थ क्या होता है ये जानिए। T H R, T H R क्या होता है, टेक होम राशंस। ये क्या होता है, एक तरीके का क्या है, प्रोग्राम है to provide supplementary food product, जो क्या करती है मदर को जो सप्लीमेंट्री फूड प्रोडक्ट होता है वो प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। क्या कर, क्या करता है ये टी एच आर प्रोग्राम, एक तरीके से क्या होता है, ये प्रोग्राम होता है, ये प्रोग्राम होता है जो क्या करता है, सप्लीमेंट्री, सप्ली, सप्लीमेंट्री, सप्लीमेंट्री क्या करता है, फूड जो प्रोडक्ट होते हैं, प्रोडक्ट होते हैं वो प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। ये क्या करता है, प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। उसके बाद और ये और किस किस को करवाता है, एक तो जो प्रेग्नेंट वुमन हो गई, एक तो प्रेग्नेंट वुमेन और किसको कराता है, जो चिल्ड्रन होते हैं, ठीक है, बच्चों को ये क्या करवाते हैं, ये सप्लीमेंट्री जो फूड प्रोडक्ट होता है वो प्रोवाइड करवाते हैं। अब इसके अंदर क्योंकि भाई कौन से कहाँ से लेके कहाँ तक अपन जो बच्चे और बच्चे होते हैं उनके कहाँ से कहाँ तक ये जो फूड प्रोडक्ट है, सप्लीमेंट्री फूड है, वो प्रोवाइड करवाते हैं। तो इसके अंदर छह से लेके छत्तीस मंथ तक जितने भी बच्चे आते हैं, ठीक है, चिल्ड्रंस आते हैं, ठीक है, उनको क्या करवाते हैं अपन, फूड प्रोडक्ट क्या करवाते हैं, प्रोवाइड करवाते हैं, ठीक है। तो और ये जो टीएचआर जो प्रोग्राम है, टीएचआर ये प्रोग्राम है, ये किसके अंडर आता है, ये आईसीडीएस के अंडर आता है, ठीक है। तो क्या है, what are the national related service provided to nursing mother and pregnant woman, ठीक है, जो नर्सिंग मदर है, ठीक है, और जो प्रेग्नेंट वुमन है, ठीक है, उसको कौन सा जो सर्विस है वो प्रोवाइड कराती है न्यूट्रिशन से रिलेटेड, वो होगी टीएचआर टेक होम राशन, ठीक है। तो इसके अंदर ये एक तरीके का प्रोग्राम है जिसके अंदर क्या होता है, सप्लीमेंट्री जो फूड होता है, प्रोडक्ट होता है, वो प्रोवाइड किया जाता है। किन किन को प्रोडक्ट जो प्रोवाइड करते हैं अपन, एक तो प्रेग्नेंट वुमेन को प्रोवाइड करते हैं और चिल्ड्रन को। अब जो चिल्ड्रन है उनकी एज कहाँ से कहाँ तक होनी, छह से छत्तीस मंथ तक होनी चाहिए, ठीक है, छह से लेके छत्तीस मंथ तक, ठीक है, छह से लेके छत्तीस महीने तक होनी चाहिए। और छह से लेके कम, छह से कम क्यों नहीं होनी चाहिए, क्योंकि छह से पहले exclusive, exclusive breast feeding, exclusive breast feeding होनी चाहिए, क्योंकि इससे पहले छह, छह मंथ से पहले अपन कुछ भी, कोई भी न्यूट्रिशन या कोई भी सप्लीमेंट है वो बाहर से अपन सप्लीमेंट्री नहीं दे सकते बच्चे को, ठीक है। तो छह महीने के बाद सप्लीमेंट्री फूड प्रोवाइड किया जाता है। अब देखते हैं अपन अगला क्वेश्चन। <coughs> अगला क्वेश्चन क्या है, with reference to the national rural health mission, which of the following is not the job of ASHA, a trained community health worker. ठीक है, ये बोल रहा है कि इनमें से नेशनल रूरल हेल्थ मिशन, ठीक है, सबसे पहले आप बात करते हैं एन आर एच एम के अकॉर्डिंग। एन आर एच एम कब आया था? ये आया था दो हज़ार पाँच में, ठीक है। इसके अंदर क्या हुआ था, जितने भी रूरल एरिया है, ठीक है, आर यू रूरल एरिया है, जितने भी विलेज वाले एरिया है, ठीक है, उनकी हेल्थ से, हेल्थ से रिलेटेड जितनी भी कंडीशन होती है उनकी हेल्थ को देखने के लिए, ठीक है, उनकी हेल्थ को प्रिवेंशन, कोई भी डिजीज से प्रिवेंशन और प्रमोशन के लिए ये जो एनआरएचएम है ये लाया गया था। अब जो एनआरएचएम मिशन है, ठीक है, ये दो हज़ार पाँच में आया था, ठीक है। अब इसके अंदर क्या है, एक ट्रेंड हेल्थ वर्कर काम करती है, ट्रेंड, ट्रेंड हेल्थ वर्कर काम करती है, हेल्थ वर्कर काम करती है, जिसका नाम क्या है, आशा।
Accredited social health activities activist, ठीक है, इसकी फुल फॉर्म है। अब ये बोल रहा है कि क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इनमें से कौन सा नेशनल रूरल हेल्थ मिशन के अकॉर्डिंग कौन सा इनमें से आशा का काम नहीं है, जो आशा है वो कौन सा काम नहीं करवाती, ठीक है। तो इंडिया के अंदर जो आशा की फुल फॉर्म है वो लिख लीजिए आप, क्वेश्चन आ सकता है ये भी, accredited, accredited social health activist, activist, ठीक है। तो ये कब आ रहा है, 2005 में आया था ये प्रोग्राम, ठीक है। इसके अंदर आशा को लाया गया था, ठीक है। इसके अंदर अब आशा के कुछ काम होते हैं, ठीक है। उसके अंदर आशा की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, जो जो, जो काम होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, तो सबसे पहले देखिएगा आप, पहला काम कौन सा है, पहला काम है identify and register new new pregnancy. कोई भी प्रेगनेंसी होती है, प्रेगनेंसी को क्या करना, आइडेंटिफाई करना, उसके बाद रजिस्टर करना उसको, ठीक है। उसके बाद जो भी बर्थ होते हैं, बर्थ एंड डेथ को क्या करना, रजिस्टर करना। पहला काम हो गया ये कि कोई भी नई डिलीवरी आती है या नया जन्म आता है या नया मरण आता है, ठीक है, कोई भी डेथ होती है या नया जन्म होता है, बर्थ होता है, और नई कोई भी प्रेगनेंसी होती है, उनको क्या करना, रजिस्टर करना। ये क्या काम, काम किसका होता है, आशा का, ठीक है। ये काम हो गया, ये हो गया पहला काम, ठीक है, ये हो गया पहला काम। अब बात करते हैं दूसरे काम की, ठीक है। तो दूसरा काम क्या है, दूसरा काम है कि मोबिलाइज करना किसी भी, ठीक है, किसी भी, दूसरा काम देखिए, किसी भी प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी या किसी भी डिजीज कंडीशन से रिलेटेड कोई भी कंडीशन हो, उसको क्या करना, मोबिलाइज करना, मतलब ट्रांसपोर्ट का काम करना, ट्रांसपोर्टेशन करना किसी भी हॉस्पिटल में, न्यू बड़े हॉस्पिटल के कम्युनिटी से बड़े हॉस्पिटल के अंदर, ठीक है, उनको काउंसलिंग करना, काउंसलिंग करना किसी भी प्रेगनेंसी के रिलेटेड सर्विस जितनी भी होती है उनके अंदर क्या करना, उसको काउंसलिंग करना। ये हो गए दो काम। अब तीसरा काम क्या है, तीसरा काम क्या है आशा का, ठीक है, काउंसलिंग करने के बाद तीसरा काम क्या है, तीसरा काम है कि जितनी भी कोई भी इलनेस हो, इलनेस को क्या करना, आइडेंटिफाई करना, आइडेंटिफाई करना और उनको क्या करना, मैनेज करना। ये तीसरा काम हो गया। और चौथा काम क्या है, चौथा काम है कितनी भी जितनी भी डिलीवरी सर्विसेज होती है, ठीक है, उसके अंदर सपोर्ट करना, ठीक है, सपोर्ट करना और होम विजिट करना, होम विजिट करना, फर्स्ट एड करना और इम्यूनाइजेशन करना, ये हो गया फोर्थ काम, इम्यूनाइजेशन करना, ये क्या काम है, आशा का काम है। अब फिफ्थ नंबर काम एक और सुन लीजिए, लास्ट एंड जो है वो है कि जितनी भी हेल्थ प्लान, जितनी भी हेल्थ सर्विसेज होती है, ठीक है, हेल्थ सर्विसेज जितनी भी कम्युनिटी के अंदर अपन क्या करते हैं, किसी भी कम्युनिटी में प्रोवाइड करते हैं, उसके अकॉर्डिंग क्या करना, प्लान बनाना। तो ये पाँच काम हो गए। तो अब ये बोल रहा है क्वेश्चन कि with reference to the national rural health mission, कि रेफरेंस रूरल हेल्थ मिशन के according which of the following is not the job of ASHA, इनमें से कौन सा काम जो आशा नहीं करती, ठीक है। तो देखिएगा आशा इनमें से कौन सा काम नहीं करती, accompanying woman to the health facility for antenatal care checkup. तो अपन ने पढ़ा था कि ये जब भी कोई एंटीनेटल केयर होती है, होम विजिट होती है, वो करवाती है, तो ये काम आशा का है, ठीक है। उसके बाद ऑप्शन बी कह रहा है using pregnancy test kits for early detection of pregnancy, ठीक है। ये भी जो आशा का काम होता है कि जितने भी अर्ली डिटेक्शन प्रेगनेंसी किट होते हैं, ठीक है, उनको, उनको फ्री में देना, ठीक है, और जो प्रेगनेंसी उनको डिटेक्ट करना, तो प्रेगनेंसी रिलेटेड जितने भी काम होते हैं वो आशा करती है। प्रोवाइडिंग इंफॉर्मेशन ऑन न्यूट्रिशन इम्यूनाइजेशन, अपन ने पढ़ा था कि जितने भी न्यूट्रिशन और इम्यूनाइजेशन से रिलेटेड जो भी काम होते हैं वो क्या करती है, आशा प्रोवाइड करवाती है। अगला ऑप्शन है conducting the delivery of a baby. तो ये जो कंडक्टिंग ऑफ डिलीवरी, ठीक है, ये डिलीवरी वाला जो काम है ये आशा नहीं करवाती, ये होता है हेल्थ, मेडिकल हेल्थ ऑफिसर का काम होता है, ठीक है, ठीक है, कंडक्टिंग नहीं करवाती, वो असिस्ट करवा सकती है, ठीक है, असिस्ट करवाती है जबकि कंडक्ट नहीं करवाती। तो इनमें से जो ऑप्शन फोर है वो अपन को मतलब जो आशा का काम है वो नहीं लगता, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन डी, ठीक है, इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है which disease not include in mission Indradhanush, ठीक है, अब इनमें से कौन सी जो डिजीज है वो मिशन इंद्रधनुष में नहीं है, ठीक है। अब मिशन इंद्रधनुष क्या है, एक तरीके से एक प्रोग्राम है, ठीक है, एक प्रोग्राम है मिशन इंद्रधनुष। इसके अंदर क्या हुआ था, ठीक है, मिशन इंद्रधनुष के अंदर क्या हुआ था कि जितने भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 25 दिसंबर 2014 को इसे लॉन्च किया, ठीक है, ये क्या है, लॉन्च डेट है, ये याद रखना जरूरी है। मिशन इंद्रधनुष कब आया था, 25 दिसंबर 2014 का आया था। और इसको लॉन्च किसने किया था, अपने हेल्थ मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टर उस टाइम कौन थे, जेपी नड्डा, ठीक है, जेपी नड्डा, जिनका पूरा नाम क्या है, जयप्रकाश नड्डा। तो ये मिशन इंद्रधनुष उस टाइम आया था। अब इसके अंदर जो सिस्टम था, मतलब ये था कि कवरेज करना है इंडिया को, कवरेज करना है इंडिया को नब्बे परसेंट इम्यूनाइजेशन, इम्यूनाइजेशन से, नब्बे परसेंट इम्यूनाइजेशन से कवर करना। मतलब क्या था इंद्रधनुष के अंदर कि मिशन इंद्रधनुष में यह था कि जितने भी बच्चे जो अपने जो इम्यूनाइजेशन जो शेड्यूल है उसके अकॉर्डिंग अगर जिनका इम्यूनाइजेशन नहीं हुआ है उनको कवर करना है, ठीक है। उनको क्या करना है, नाइन्टी परसेंट क्या करना है, सबको जितने भी बच्चे हैं उनमें से जितने से हंड्रेड परसेंट बच्चे हैं, ठीक है, सौ में से नाइन्टी परसेंट बच्चे को इम्यूनाइजेशन करवाना है, ये उनका मिशन था जो कवरेज करना है, ठीक है। अब मिशन इंद्रधनुष के अंदर कौन-कौन सी डिजीज आती है ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मिशन इंद्रधनुष के अंदर, मिशन इंद्रधनुष के अंदर कौन-कौन सी डिजीज आती है वो डिजीज अपन लिखने जा रहे हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर अपन को आराम से मिल जाएगा। तो सबसे पहले आती है डिप्थीरिया, डिप्थीरिया, दूसरी आती है whooping cough, whooping, whooping, whooping cough या पर्टुसिस बोलते सकते हैं इसको, पर्टुसिस। थर्ड नंबर आती है टेटनस, और फोर्थ नंबर आती है ट्यूबरकुलोसिस, और एक और आती है पोलियो, ठीक है, टेटनस, पोलियो। उसके बाद आती है मेनिंजाइटिस, उसके बाद आती है हेपेटाइटिस बी, ठीक है। तो इस जो जितनी भी ये ड्र-, ये अपन ने ये कितनी लिखी है, सात, सात प्रिवेंटेबल डिजीज होती है, इसके अंदर ये पोलियो भी है, ठीक है, ये सात नंबर पोलियो है, सात प्रिवेंटेबल डिजीज। और जो रेनबो के सात कलर होते हैं, रेनबो के सेवन कलर के अकॉर्डिंग सेवन जो डिजीज होती है, ठीक है, इनको इंक्लूड किया गया है, जिसके अंदर मैं आपको एक ट्रिक बता दूं, इनको याद रखने का ट्रिक ये कर लो आप, डीपीटी पीटीएम, ठीक है, और हेपेटाइटिस बी, मतलब diphtheria, tetanus, polio, tuberculosis, meningitis और हेपेटाइटिस बी, ठीक है, डीपीटी, पीटीएम और एचबी, ये याद रख लो। इसमें आपको इंद्रधनुष की जितनी भी जो ड्रग है, जितनी भी जो डिजीज है, ठीक है, वो इसके अंदर इंक्लूड हो जाएगी। तो मिशन इंद्रधनुष के अंदर कौन सी डिजीज इंक्लूड नहीं की गई है, तो अपन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन चलते हैं। अभी क्वेश्चन क्या कह रहा है कि which disease is not include in mission Indradhanush, तो टिटनेस है वो टिटनेस इसके अंदर इंक्लूड होता है, अभी अपन ने पढ़ा है। डिप्थीरिया, डिप्थीरिया भी इसके अंदर इंक्लूड होता है, और वुपिंग कफ, वुपिंग कफ मतलब पर्टुसिस भी इसके अंदर इंक्लूड होता है। जबकि जो चिकन पॉक्स है, ठीक है, ये चिकन पॉक्स क्या है, इसके अंदर इंक्लूड नहीं होता। तो इसका राइट आंसर क्या है, इसका राइट आंसर है सी। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन।
अगला क्वेश्चन है, hospital acquired infection are also known as, it is very simple question, ठीक है, ये सबसे ज्यादा सिंपल क्वेश्चन है और मुझे जहां तक पता है आपको सभी को आ जाएगा, ठीक है, लेकिन ये क्वेश्चन ज्यादातर पूछा जाता है, ठीक है। Hospital acquired infection are also known as, अब हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन को क्या बोला जाता है, तो मैं आपको डायरेक्ट क्वेश्चन इसका आंसर बता दूं, इसको बोला जाता है नोजोकोमियल इन्फेक्शन, ठीक है, इसको बोला जाता है नोजोकोमियल इन्फेक्शन। लेकिन हॉस्पिटल एक्वायर्ड जो इन्फेक्शन होता है इसमें मोस्ट कॉमन कौन सा होता है, इसमें मोस्ट कॉमन होता है यूटीआई, यूटी, यूटीआई, ठीक है, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। अब यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में ही मोस्ट कॉमन ये हो गया, मोस्ट कॉमन, मोस्ट कॉमन ये हो गया कौन सा, यूटीआई हो गया। अब इसके अंदर भी कौन सा ऑर्गेनिज्म है जो मोस्ट कॉमन होता है, मोस्ट कॉमन होता है वो होता है इकोलाई, ठीक है, इकोलाई। तो यूटीआई के अंदर सबसे नोजोकोमियल इन्फेक्शन है, मोस्ट कॉमन इन्फेक्शन कौन सा है, यू, ये यूटीआई है। यूटीआई के अंदर मोस्ट कॉमन इकोलाई है। अब सबसे बड़ी बात कि नोजोकोमियल इन्फेक्शन अपन कब बोलेंगे, जब कोई पेशेंट, जब कोई पेशेंट 48 आवर से ज्यादा हॉस्पिटल के अंदर एडमिट है, ठीक है, और उसके बाद आफ्टर फोर्टी है, 48 आवर्स के बाद एडमिट होने के बाद आफ्टर उसको कोई इन्फेक्शन होता है तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं नोजोकोमियल इन्फेक्शन। अगर 48 आवर्स से पहले, बिफोर 48 आवर्स से अगर पहले अगर उनको उसको इन्फेक्शन हुआ तो वो इन्फेक्शन नोजोकोमियल के अंदर काउंट नहीं किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद एक और अपन देखते हैं कि इट्रोजेनिक इन्फेक्शन क्या होता है। इट्रोजेनिक इन्फेक्शन क्या हुआ कि जब भी कोई, इसको सीधा सी मान लो प्रोसीजर, ठीक है, इसका नाम लिख लो इट्रोजेनिक यानी प्रोसीजर से रिलेटेड है। और इट्रोजेनिक क्या हो गया कि जो जब भी कोई, जब मेडिकल ऑफिसर या नर्स, ठीक है, जब भी कोई नर्स क्या करती है, जब भी कोई नर्स प्रोसीजर करती है, बैंडेजिंग करती है, जब भी कोई प्रोसीजर परफॉर्म करती है तो उस प्रोसीजर से रिलेटेड अगर कोई इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक है, उस प्रोसीजर से अगर कोई इन्फेक्शन होता है तो उसको क्या बोलते हैं, इट्रोजेनिक इन्फेक्शन बोला जाता है। तो इसका right answer hospital acquired infection में कौन सा है, नोजोकोमियल इन्फेक्शन है। इसका मोस्ट कॉमन कौन है, यूटीआई है। कौन करता है, इकोलाई करता है। और ये कब उसको नोजोकोमियल मानते हैं, 48 आवर्स के 48 घंटे के बाद अगर वो इन्फेक्शन हुआ तो उसको मानते हैं, उससे पहले को नहीं मानते, ठीक है। अगर उससे पहले हुआ, याद रखना ये भी चीज, ठीक है, अगर मान लो ये 48 आवर्स से अगर पहले हुआ, बिफोर हुआ, तो उसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं कम्युनिटी इन्फेक्शन, ठीक है, कम्युनिटी इन्फेक्शन बोला जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है वार्मर सिंड्रोम इज कंसिडर्ड एज, ठीक है, वार्मर सिंड्रोम क्या होता है, वार्मर सिंड्रोम इज कंसिडर्ड है, ठीक है। अब वार्मर सिंड्रोम, ठीक है, ये मैं आपको बता दूं, वार्मर, एक सेकंड, Wermer syndrome, Wermer syndrome क्या होता है? सबसे पहले जान लेते हैं कि वार्मर सिंड्रोम होता क्या है, ठीक है, इसके अंदर क्या-क्या चीजें पाई जाती है, क्या-क्या नहीं पाई जाती, उसके बाद इसका आंसर अपन ढूंढ लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बता दूं कि वार्मर जो सिंड्रोम होता है ये क्या होता है, इन इनहेरिटेंट होता है, इनहेरिटेंट डिजीज होती है ये एक तरीके से, ठीक है, इनहेरिटेंट डिजीज होती है, ठीक है। इसके अंदर अफेक्ट होने वाली जो चीजें होती है, जो अफेक्ट करती है वो क्या होती है, वो होती है एंडोक्राइन। एंडोक्राइन जितनी भी ग्लैंड होती है उनको ये अफेक्ट करता है। कौन करता है? वार्मर सिंड्रोम एंडोक्राइन ग्लैंड को अफेक्ट करता है, ठीक है। अब अफेक्ट करता है तो अफेक्ट कैसे करेगा, ये करेगा ट्यूमर उनके अंदर हो जाता है, ठीक है, एक तरीके से ट्यूमर हो जाता है, ठीक है। और ट्यूमर किन किन ग्लैंड में मेनली किन में देखा जाता है, मेनली देखा जाता है ये, इसमें इधर लिख देता हूं, मेनली देखा जाता है पैरा थायराइड एंड पिट्यूटरी ग्लैंड के अंदर। पैराथायरॉइड और पिट्यूटरी ग्लैंड के अंदर अगर ट्यूमर हो जाता है, ठीक है, और वो अफेक्ट हो जाती है, तो उस चीज को क्या बोलते हैं, वार्मर सिंड्रोम बोला जाता है। मेनली ये वार्मर सिंड्रोम एंडोक्राइन ग्लैंड के अंदर और उन, उन एंडोक्राइन ग्लैंड के अंदर भी मेनली पैराथायरॉइड और पिट्यूटरी ग्लैंड के अंदर देखा जाता है, ठीक है। अब जो वार्मर सिंड्रोम है, इसको, इसको दूसरा नाम, इसको आल्सो कॉल्ड, इसको और क्या बोला जाता है, multiple endocrine neoplasia, multiple, multiple endocrine neoplasia, क्या बोला जाता है, मल्टीपल एंडोक्राइन नियोप्लेजिया इसको बोला जाता है, ठीक है, ठीक है। और जो जितने भी स्मॉल इंटेस्टाइन है यहाँ पर भी अफेक्ट करता है, लेकिन मेनली जो ये कहाँ कहाँ अफेक्ट करता है, ये पिट्यूटरी और ये पैराथायरॉइड ग्लैंड में अफेक्ट करता है, ठीक है। अब वार्मर सिंड्रोम, ठीक है, इसके अंदर दो टाइप के होते हैं ये, ठीक है, सॉरी, ये वार्मर सिंड्रोम है, जो वार्मर सिंड्रोम फर्स्ट है, वार्मर सिंड्रोम फर्स्ट वाला है, ठीक है, इसके अंदर endocrine gland, endocrine gland, parathyroid, pancreas and pituitary, ठीक है। पिट्यूटरी क्या करती है, ग्रो करती है, ट्यूमर हो जाता है, ग्रोथ, ग्रो ज्यादा हो जाती है और ट्यूमर हो जाता है।
और क्या करता है, जो हार्मोन होते हैं जितने भी, ठीक है, ये जितने भी ग्लैंड है मैंने लिखी है, ठीक है, ये जितनी भी ग्लैंड मिली ये क्या करती है, इस, इनके अंदर ट्यूमर होता है, ट्यूमर होने के बाद ये क्या करती है, एक्सेस सिक्रेशन करती है, किसका, इनके अंदर जो पाए जाने वाले हार्मोन होते हैं उनका एक्सेस सिक्रेशन होता है, ठीक है। It autosomal dominant inheritance disorder होता है, ये इनहेरिटेंट मैंने बताया था, ये कौन सा होता है, ऑटोसोमल होता है, ठीक है, ऑटोसोमल इनहेरिटेंट डिसऑर्डर होता है, ठीक है, ऑटोसोमल डोमिनेंट होता है, ठीक है, डोमिनेंट होता है ऑटोसोमल। उसके बाद ठीक है, इन जो एमईएन फर्स्ट होता है इनके अंदर क्या होता है, एमईएन फर्स्ट के अंदर जो लिंक जीन होता है उसके अंदर क्या होता है, म्यूटेशन होता है। उसके बाद ठीक है, तो ये जो वार्मर सिंड्रोम इज कंसीडर एज, ठीक है, वार्मर सिंड्रोम किसको बोला जाता है, तो वार्मर सिंड्रोम बोला जाता है टाइप फर्स्ट, ठीक है, एमईएन का जो टाइप फर्स्ट है, वार्मर सिंड्रोम का टाइप फर्स्ट है, उस, मतलब जो ये डिजीज है, ठीक है, उसके अंदर एमईएन जो फर्स्ट टाइप है उसको बोलता है वार्मर सिंड्रोम बोला जाता है, ठीक है, ठीक है, बोला जाता है। तो अब ये और अपन एक और चीज देख लेते हैं, ठीक है, और अपन देखते हैं कि वार्मर जो सिंड्रोम है उसके अंदर जो टाइप सेकंड है उसके अंदर क्या क्या आता है, ठीक है, जो वार्मर सिंड्रोम का जो टाइप सेकंड है, जो M E N second type है, ठीक है, इसके अंदर क्या आता है, इसके अंदर, इसके अंदर भी दो टाइप होते हैं, एक तो M E N, M E N का टाइप टू ए और एम ई एन का टाइप टू बी, ठीक है। जो एम ई एन का टाइप टू ए होता है इसके अंदर कौन कौन होती है ग्लैंड, एक तो होती है थायराइड, थायराइड, उसके अलावा एड्रिनल एंड पैराथायराइड, पैराथायराइड इसके अंदर क्या होती है, इंक्लूड होती है। इसके अंदर, इसके अंदर एमईएन के सेकेंड टाइप के फर्स्ट वाले में, ठीक है। अब एमईएन के सेकेंड टाइप के सेकेंड के अंदर कौन इंक्लूड होता है वो भी देख लेते हैं। इसके अंदर medullary, medullary thyroid, thyroid cancer और फियोक्रोमोसाइटोमा, फियोक्रोमोसाइटोमा एंड न्यूरॉन्स, एंड क्या होता है, एंड होते हैं न्यूरॉन्स। तो ये टाइप सेकंड है। तो वार्मर सिंड्रोम किसको बोला जाता है, एमईएन का जो टाइप फर्स्ट है उसको वार्मर सिंड्रोम बोला जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या है कि total lung capacity in newborn, ठीक है, total, total lung capacity in newborn, तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, ठीक है। तो टोटल लंग कैपेसिटी होती है न्यूबॉर्न की, वो कितनी होती है, ठीक है, टोटल लंग कैपेसिटी कितनी होती है इसकी, वो होती है 150 एमएल, याद रखना है इस चीज का, ठीक है, और स्टार लगा देना इसको। टोटल जो लंग कैपेसिटी है न्यू, न्यूबॉर्न की वो कितनी होती है, 150 एमएल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, at what age does a baby first start sitting with support, ठीक है, इनमें से कौन सी एज में बच्चा सबसे पहले सपोर्ट के साथ, ठीक है, ये चीज देखना, विथ सपोर्ट, क्या लिखा हुआ है, विथ सपोर्ट। तो इनमें से at what age does a baby first start sitting with support, ठीक है, इनमें से विथ सपोर्ट जो बेबी है कब बैठना सीख जाता है, तो विथ सपोर्ट क्या होता है, 4 से लेके 5 मंथ में वो सपोर्ट के सहारे के साथ क्या, क्या करता है, बैठना, बैठना सीखता है। उसके बाद अगर विदाउट सपोर्ट की बात करें, ठीक है, तो 6 से लेके 8 मंथ, 6 से लेके 8 मंथ में विदाउट सपोर्ट, बिना किसी सहारे के बच्चा बैठना सीख जाता है। तो अपन को क्वेश्चन ने क्या पूछा, at the what age does baby first start, at what age does a baby first start sitting with support, तो सहारे के साथ बैठना कब सीखता है, 4 से लेके 5 मंथ में, ठीक है, 4 से लेके 5 मंथ में। और जो सोशल स्माइल होती है वो कब आती है, 2 मंथ पे सोशल स्माइल आती है, ठीक है। ये माइलस्टोन याद रखने हैं बच्चे के कि कब वो सहारे के साथ बैठता है, कब वो सहारे, बिना सहारे के बैठता है, ठीक है। और सोशल स्माइल कब आती है, 2 मंथ के अंदर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, 4 से लेके 5 मंथ में वो बैठना सीखता है, वो भी विदाउट, विथ सपोर्ट के साथ, ठीक है, विथ सपोर्ट के साथ वो 4 से लेके 5 मंथ में बैठना सीखता है। तो आंसर क्या है इसका, आंसर एट 5 मंथ, ठीक है, इसका आंसर क्या है, एट 5 मंथ। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। अगला क्वेश्चन है, how does a nurse identify true labour as oppose to false labour. इनमें से कौन सी चीज ये डिस्क्राइब करती है, मतलब डिफरेंशिएशन करती है कि नर्स मतलब पहचान पाएगी कि इनमें से कि ये ट्रू लेबर है और ये फॉल्स लेबर है, ठीक है। तो मैं आपको ट्रू लेबर में जितने भी जो कंडीशन होती है वो बता देता हूँ, और फॉल्स लेबर में जितनी भी जो कंडीशन होती है वो मैं बता देता हूँ। तो अपन क्या करते हैं कि एक अपन क्या करते हैं कि एक डिफरेंशिएशन का एक एरो खींच लेते हैं, ठीक है, इधर लिख लेते हैं अपन, इधर लिख लेते हैं अपन फॉल्स, इधर लिख लेते हैं अपन फॉल्स लेबर, ठीक है, इधर लिख लेते हैं अपन ट्रू लेबर, ट्रू लेबर, ठीक है, ये दोनों हो गए। अब अपन बात करते हैं कि फॉल्स लेबर में क्या-क्या कंडीशन आती है। ठीक है, अपन दोनों जो एरो डिवाइड कर दिए डिफरेंशिएशन के लेकर, तो अपन देखते हैं फॉल्स लेबर में कौन-कौन सी चीजें आती है। जो फॉल्स लेबर होता है उसके अंदर जो कॉन्ट्रैक्शन होता है, ठीक है, अपन बात कर रहे हैं कॉन्ट्रैक्शन की, ठीक है, जो कॉन्ट्रैक्शन होता है वो फॉल्स लेबर के अंदर क्या होता है, इरेगुलर होता है, ठीक है, इसके अंदर लिखेंगे इरेगुलर कॉन्ट्रैक्शन, इरेगुलर कॉन्ट्रैक्शन होता है। जबकि ट्रू लेबर के अंदर क्या होता है, ट्रू लेबर के अंदर जो कॉन्ट्रैक्शन होते हैं वो क्या होते हैं, ग्रेजुअली, ग्रेजुअली डेवलप और क्या होता है, रेगुलर होते हैं। क्या होते हैं, रेगुलर होते हैं। ये हो गया कॉन्ट्रैक्शन की बात। उसके बाद जो फॉल्स लेबर है वो क्या होता है, जब अपन थोड़ा बहुत हल्का बहुत घूमते हैं, ठीक है, मोबिलाइज होते हैं, ठीक है, या फिर वॉकिंग के टाइम जब वॉकिंग करते हैं तो जो फॉल्स लेबर के जो कॉन्ट्रैक्शन होते हैं, फॉल्स लेबर जो कॉन्ट्रैक्शन होते हैं या पेन होता है वो रिलीव हो जाता है, ठीक है। जबकि ट्रू लेबर के अंदर जब भी अपन वॉकिंग करते हैं, ठीक है, तो ये मोर हो जाते हैं, मोर हो जाते हैं, मोर स्ट्रोंगर हो जाते हैं, ठीक है, ये चीजें याद रखनी है। और उसके बाद अगला कि फॉल्स लेबर के अंदर जो ब्लडी शो होता है, ब्लड के साथ जो म्यूकस, जितने भी म्यूकस वगैरह होते हैं वो सारे एक साथ बाहर निकलना, उसको क्या बोलते हैं, ब्लडी शो बोलते हैं, ठीक है, वो बाहर की तरफ निकलता है। तो जो ब्लडी शो होता है, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, सारा जो मटेरियल होता है उसको बाहर जब बाहर निकलता है उसको बोलते हैं ब्लडी शो, ठीक है, उसको शो बोला जाता है और ब्लडी शो उसको बोलते हैं। तो वो जो ब्लडी शो है वो फॉल्स लेबर के अंदर नहीं देखने को मिलता, जबकि जो ब्लडी शो है वो अपन को ट्रू लेबर में देखने को शो होता है, ठीक है, प्रेजेंट होता है, ठीक है, ट्रू है। उसके बाद जो अपनी सर्विक्स है, सबसे याद रखना सर्विक्स का इफेसमेंट and dilation. Dilation इसके अंदर देखने को नहीं मिलता, जब इसके अंदर इफेसमेंट एंड डायलेशन प्रेजेंट रहता है, ठीक है। ये मैंने बता दिया आपको, ठीक है। क्या ये मैंने क्या चीज बता दी, जितने भी जो फाल्स लेबर है उसके जितने भी साइन आते हैं वो मैंने बता दिए और ट्रू लेबर के साइन बता दिए। अब अपन चलते हैं क्वेश्चन के ऊपर, how does a nurse identify true labour. अब अपन आइडेंटिफाई करना है कि इनमें से ट्रू लेबर कौन सा है और फाल्स लेबर कौन सा है। तो क्वेश्चन पूछा है कि इनमें से अपन ज-, सारे के सारे फाल्स लेबर है, एक को छोड़ के, एक क्या है साइन ट्रू लेबर का है, एक क्या है ट्रू लेबर का साइन है, वो अपन को पहचानना है। तो वो कौन सा है, ऑप्शन डी कहता है contraction occur immediately after the membrane rupture, ठीक है। Contraction occurs immediately, contraction start होता है अकर इमीडिएटली, इमीडिएटली होता है आफ्टर द मेम्ब्रेन, तो न-, इमीडिएटली नहीं होता, जो कॉन्ट्रैक्शन है वो मेम्ब्रेन रप्चर होने के साथ नहीं होता, उससे पहले होता है, वो क्या होता है धीरे धीरे ग्रेजुअली होता जाता है। तो जो ऑप्शन डी है वो कह रहा है कि एकदम से स्टार्ट होता है, एकदम से नहीं होता, वो क्या होता है ग्रेजुअली स्टार्ट होता है, धीरे धीरे स्टार्ट होता है और मेम्ब्रेन के साथ मेम्ब्रेन से पहले स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन डी इज इनकरेक्ट है क्योंकि ये फाल्स लेबर जा रहा है, अपन को पहचानना है true labour. Option C contraction progress only in a side lying position, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि कोई भी पोजीशन देंगे तो जो कॉन्ट्रैक्शन है, ठीक है, वो क्या करेंगे प्रोग्रेस करेंगे, ठीक है। ये ऐसा कुछ नहीं होता, जब वॉकिंग करते हैं या फिर कुछ भी कंडीशन करते हैं तो वो मोर होते हैं, ठीक है। ट्रू लेबर के अंदर जो कॉन्ट्रैक्शन होता है वो स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन होता है, ठीक है, जबकि साइड लेइंग पोजीशन में कॉन्ट्रैक्शन कम होंगे, ठीक है। तो ये भी आंसर, आंसर सी है वो भी गलत है। ऑप्शन बी कहता है contraction stop when the client walk around, तो कॉन्ट्रैक्शन है वो बंद हो जाते हैं व्हेन, ये तो फाल्स लेबर का, ठीक है, जो कॉन्ट्रैक्शन है वो बंद हो जाते हैं, ठीक है। ये तीनों क्या है, ये फाल्स लेबर के हैं, ठीक है। कॉन्ट्रैक्शन बंद हो जाते हैं जब पेशेंट मोबिलाइज होता है, ठीक है। ऑप्शन ए कहता है, ऑप्शन बी भी गलत है। ऑप्शन कहता है सर्वाइकल डायलेशन इज प्रोग्रेसिव, जब भी ट्रू लेबर होता है, ठीक है, जो सर्वाइकल डायलेशन होता है और इफेसमेंट होता है, सर्वाइकल डायलेशन, ठीक है, और इफेसमेंट होता है, ठीक है, वो क्या होता है प्रोग्रेसिवली इंक्रीज होता है, प्रोग्रेसिवली, प्रोग्रेसिवली इंक्रीज होता है। It is the sign of true labour, ठीक है, इसी को ट्रू लेबर या सत्य लेबर कहा जाता है। तो answer will be option A, ठीक है, option A will be answer हो गया इसका, ठीक है, right answer will be option A. अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन।
अगला क्वेश्चन है the weight of baby at birth is दो केजी, ठीक है, ये याद रखना कि बेबी का बर्थ है वो कितना है, दो किलो का है। बेबी कितने का है, बेबी है दो केजी का, ठीक है, बेबी दो किलो का है। How much fluid does a baby need on the first and third, तो बेबी को पहले एंड तीसरे दिन, ठीक है, तीसरे दिन कितना फ्लूइड चाहिए, ठीक है, बेबी को पहले और तीसरे दिन कितना फ्लूइड चाहिए, क्वेश्चन यह है। तो मैं आपको एक टेबल बना के बता देता हूं, ठीक है, उसके अंदर जो भी फर्स्ट से लेके अगर माल न्यूट्रिशन है, ठीक है, और अंडर न्यूट्रिशन जितने बेबी होते हैं, ठीक है, उनके लिए वो टेबल बनाई गई है, ठीक है। तो मैं आपको एक टेबल बनाता हूं, उसके अंदर आप देखिएगा। तो एक अपन टेबल बनाते हैं, उसके अंदर मैं बात करूंगा अंडरवेट, ठीक है, और मान लो जैसे मतलब सीवियर अंडरवेट, अंडरवेट और नॉर्मल वेट, ठीक है। तो अपन बात करते हैं, एक टेबल बनाता हूं मैं, ठीक है। अगर बेबी, याद रखना, अगर बेबी हजार ग्राम से कम हो, हजार ग्राम से कम हो, ठीक है, तो अपन कितना देंगे फ्लूइड उसको, ठीक है। उसके बाद अगर बेबी हजार से लेके, हजार हो गया, हजार से लेके पंद्रह सौ ग्राम के बीच में हो, पंद्रह सौ ग्राम, ठीक है। उसके बाद अगर बच्चा, अगर बच्चा पंद्रह सौ से लेके पंद्रह सौ, पंद्रह हजार हो गए ये तो, सॉरी ये कितना हो गया, पंद्रह हजार हो गए, ठीक है। अगर पंद्रह सौ से लेके कितना हो, दो हजार ग्राम का हो, दो हजार ग्राम का हो, और अगर दो हजार से ले, दो हजार से या पच्चीस सौ से ऊपर हो, ठीक है, पच्चीस सौ से ग्राम से ऊपर, तो ये तो हो गई नॉर्मल कंडीशन, नॉर्मल हो गया, ठीक है। तो अपन बात करते हैं, अब आता है यहाँ पे कि day of life, day of life, तो डे ऑफ लाइफ में फर्स्ट दिन होता है, डे फर्स्ट के अंदर अगर हजार ग्राम से, ठीक है, ठीक है, अगर फर्स्ट दिन हो तो फर्स्ट दिन के अंदर अगर हजार ग्राम से बच्चा कम हो, ठीक है, सीवियर माल अंडरवेट हो, तो उसके अंदर अपन कितने एमएल फ्लूइड देंगे फर्स्ट डे के अंदर, फर्स्ट डे के अंदर अपन देंगे 100 से लेके 120 ml के बीच, ठीक है, 100 से लेके 120 ml देंगे। अगर बच्चा पहले दिन 1000 से लेके 1500 ग्राम के अंदर अगर पैदा हुआ है, ठीक है, तो उसको अपन देंगे 80 से लेके 100 ml के बीच में, ठीक है, सॉरी ml, ठीक है, एल एल एम, 80 से लेके 100 ml के बीच में। अगर 1500 से लेके 2000 के अंदर है, ठीक है, तो उसको देंगे 60 से लेके 80 ml के बीच में। और अगर 2500 या नॉर्मल बेबी है, ठीक है, उसका वेट नॉर्मल वेट, वेट है, तो उसको अपन देंगे 50 से लेके 70 ml। ये कौन से दिन की बात है? ये दिन की बात है पहले दिन, ठीक है। फ्लूइड देने का मतलब ये नहीं होता कि अपन बेबी को पानी पिलाएंगे, ठीक है। फ्लूइड का अर्थ हो गया कि बच्चे को अपन जो माता से दूध दे रहे हैं उसके अंदर भी अकाउंट हो सकता है, ठीक है। उसके बाद सेकंड डे की बात करें, सेकंड डे दूसरे दिन की बात करें, तो जो 1000 ग्राम से कम बच्चा है, ठीक है, उसको अपन देंगे डे 120 से 150 ml fluid उसको प्रोवाइड करेंगे दूसरे दिन। और उसके बाद 1000 से लेके 1500 ml, अगर 1500 ग्राम का बच्चा है, ठीक है, तो उसको अपन दूसरे दिन कितना फ्लूइड देंगे, उसको देंगे 110 से लेके 130 ml, ठीक है। और अगर 1500 से लेके 2000 ग्राम का बच्चा है, ठीक है, अगर बर्थ वेट उसका 2000 ग्राम का है, ठीक है, 1500 से लेके 2000, तो उसको अपन कितने देंगे, उसको देंगे 90 से लेके 92 110 ml का फ्लूइड उसको प्रोवाइड करवाएंगे। और अगर 25 या नॉर्मल बर्थ वेट है बच्चे का, तो उसको देंगे 80 से लेके 100 ml, ठीक है। अब बात करते हैं तीसरे दिन की बात आती है, तो तीसरे दिन अपन को क्वेश्चन में पूछा है पहला दिन और तीसरा दिन, ठीक है, और वो भी 2000 के बीच में, ठीक है। तो तीसरे दिन की बात करते हैं, तो तीसरे दिन अगर किसी बच्चे का वजन 1000 ग्राम से कम है तो उसको अपन देंगे 150 से लेके 170 ml fluid. और तीसरे दिन अगर 1000 से लेके 1500 ग्राम का बच्चा का अगर बर्थ वेट है तो तीसरे दिन उसको देना है, तो उसको देंगे अपन 140 से लेके 160 ml fluid. और पंद्रह सौ से, 1500 से लेके 2000 ग्राम का अगर बच्चा जन्मा है, बर्थ वेट है, ठीक है, तो उसको देंगे 120 से लेके 150 ml, ठीक है। और अगर 2500 या दो नॉर्मल बेबी है, नॉर्मल बर्थ वेट है, तो उसको तीसरे दिन कितना फ्लूइड देंगे, 100 से लेके 120 ml, ठीक है। और चौथे दिन, चौथे दिन की बात कर लेते हैं, फोर्थ डे की बात कर लेते हैं, 1000 ग्राम से कम बच्चा है तो उसको देंगे 180 से लेके 200 ml का फ्लूइड। अगर बच्चा हजार से पंद्रह सौ है तो डेढ़ सौ से लेके एक सौ अस्सी एम एल फ्लूइड देंगे। और अगर पंद्रह सौ से लेके दो हजार ग्राम का बच्चा है, ठीक है, तो उसको अपन देंगे कितना, उसको अपन देंगे एक सौ चालीस से लेके एक सौ साठ एम एल का फ्लूइड देंगे, ठीक है, गॉट इट. एक सौ सा-, एक सौ चालीस से लेके साठ एम एल का फ्लूइड देंगे चौथे दिन, ठीक है, पंद्रह सौ लेके दो हजार। अब नॉर्मल बेबी है तो उसको देंगे एक सौ तीस से लेके एक सौ पचास एम एल। एक चीज ध्यान रखना, जितनी भी वैल्यू आपको दी रखी है, ठीक है, पहले सौ से एक सौ बीस थी तो उसके अंदर आपको बीस बीस सब में ऐड करते जाना है। जैसे पच्चीस से लेके पहले दिन पचास छिहत्तर था, छिहत्तर से अस्सी हो गया, अस्सी से सौ हो गया, सौ से एक सौ तीस हो गया। तो इनके अंदर आगे इ-, इतना कुछ बड़ी, बहुत बड़ी बात नहीं है याद करने में, तो इनके अंदर आपको दस दस बीस बीस बढ़ाते जाना है और सारी वैल्यू आपको मिल जाएगी। उसके दिन बात करते हैं अपन पांचवें दिन की। पांचवें दिन की बात करते हैं तो बच्चे को अगर हजार ग्राम से है कम है तो उसको देंगे एक सौ अस्सी से दो सौ एम एल, ठीक है। उसके बाद एक सौ सत्तर से लेके दो सौ एम एल इसको देंगे पांचवें दिन। उसके बाद पंद्रह सौ से लेके अगर दो हजार ग्राम है तो डेढ़ सौ से एक सौ अस्सी एम एल अपन फ्लूइड देंगे। और अगर नॉर्मल बच्चा है, ठीक है, तो उसको एक सौ चालीस या एक सौ पचास मान लो, ठीक है, से लेके एक सौ साठ एम एल अपन फ्लूइड उसको प्रोवाइड करवाएंगे। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या कहता है कि कोई बच्चा दो, दो केजी का है, अब दो केजी का इस रेंज में आता है अपने, ठीक है, तो पहले और तीसरे दिन उसको फ्लूइड कितना देंगे, तो पहला दिन तो ये पकड़ लो आप इसका, ठीक है, पहला दिन तो ये रहा, ठीक है, और तीसरा दिन ये रहा, ठीक है। तो अब दो हजार का है तो पहले दिन में सबसे पहले अपन साठ पकड़ते हैं और तीसरे दिन के अंदर अपन पढ़ते हैं एक सौ बीस, ठीक है। तो साठ से लेके एक सौ बीस एम एल अगर कहीं आंसर दिख रहा है तो उसी पे टिक कर दीजिएगा। चालीस से लेके पचास एम एल गलत है, पचास से लेके सत्तर एम एल गलत है, अस्सी एम एल का तो सिस्टम ही गलत है, एक सौ चालीस होता नहीं है, ठीक है, ये भी गलत है। तो बचा अपने पास साठ से लेके सौ एम एल, अपन रेंज मान सकते हैं साठ से सौ, क्योंकि एक सौ बीस, एक सौ चालीस बहुत ज्यादा हो जाता है, कम ले सकते हैं, लेकिन साठ वाला क्राइटेरिया बराबर है, तो इसका आंसर, राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर होगा बी, ठीक है। तो आपने देख लिया होगा पूरी टेबल, इसके अंदर मैंने जितने भी फ्लूइड बताए हैं वो याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अगला क्वेश्चन कहता है according to according to W H O, World Health Organization, anemia can be defined in a pregnant woman while H B level less than. W H O कहता है कि इसमें से डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि इसमें से कम होने पे जो सेवंथ अप्रैल जिसको अपन ने लाए थे वो नाइनटीन फोर्टी एट को, सेवन अप्रैल क्या है, हेल्थ डे के रूप में मनाया जाता है, हेल्थ डे के रूप में मनाया मनाया जाता है। तो डब्ल्यू एच ओ कहता है कि इसमें से कम अगर हीमोग्लोबिन का लेवल होता है तो अपन उसको मानते हैं कि वो क्या है, कि वो एनीमिया है। एनीमिया कंडीशन क्या होती है, जब भी किसी ब्लड के अंदर हीमोग्लोबिन की मात्रा अगर कम हो जाती है तो उसको क्या बोलते हैं, एनीमिया बोलते हैं। अब डब्ल्यू एच ओ कहता है कि जब भी किसी प्रेग्नेंट वुमेन को इस इतनी मात्रा से कम अगर हीमोग्लोबिन हुआ तो उसको हम क्या मानते हैं, हम मानते हैं एनीमिया। ठीक है, अब डब्ल्यू एच ओ कुछ भी मान सकता है, लेकिन अपन को क्या करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा एनीमिया क्या होता है कि according to W H O, according to W H O, ठीक है। अब डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग जो एचबी होता है, एचबी क्या करता है, एचबी क्या करता है, ऑक्सीजन के अणुओं को, अणु को क्या करता है, कैरी करता है। अब कैरी करने से क्या होता है, ऑक्सीजन के अणु कैरी करेगा तो क्या होगा, ऑक्सीजन अपनी बॉडी के अंदर जाएगी, ठीक है, बॉडी के अंदर जितने भी ऑक्सीजन की जरूरत होगी वो पूरी करेगी। अगर एनीमिया हुआ तो हीमोग्लोबिन की मात्रा डिक्रीज हो जाएगी, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होगा कि ऑक्सीजन जितना जाना चाहिए उतनी मात्रा जो डिमांड है वो पूरी नहीं हो पाएगी अपनी बॉडी के अंदर, ठीक है, जो ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाएगी, ठीक है, जिसकी वजह से हाइपोक्सीमिया, हाइपोक्सीमिया हो जाएगा, मतलब कि ऑक्सीजन ब्लड के अंदर ऑक्सीजन की कमी को हाइपोक्सीमिया कहते हैं। और hypoxaemia as a consider, consider इसकी वजह से क्या होगा, हाइपोक्सिया हो जाएगा, बाद में टिश्यू के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। तो एनीमिया डब्ल्यू एच ओ मानता है कि एनीमिया अपन कब बोलेंगे, अगर 11 ग्राम पर डीएल से, ठीक है, डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि 11 ग्राम, ये देखो ये यहाँ पे, ठीक है, 11 ग्राम पर डीएल, 11 ग्राम पर डीएल से अगर, अगर, अगर क्या हुआ, एचबी कम हुआ ब्लड के अंदर तो उसको क्या बोलेंगे, एनीमिया बोलते हैं। ये कौन बोलता है, ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन बोल देता है, ठीक है। और अगर फर्स्ट एंड थर्ड ट्राइमेस्टर में अगर लेस देन अगर 10.5, अगर फर्स्ट ट्राइमेस्टर, ठीक है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर में 10.5 और, और, और क्या था, थर्ड ट्राइमेस्टर, सॉरी, ठीक है, थर्ड और फर्स्ट और थर्ड ट्राइमेस्टर अगर 10.5 से अगर, ठीक है, 10.5 से अगर कम हो, ठीक है, लेस देन हो, तो उसको बोलते हैं एनीमिया बोलते हैं, ठीक है। और सेकंड ट्राइमेस्टर के अंदर अगर मतलब कंप्लीट प्रेगनेंसी के अंदर 11 से अगर कम हो तो उसको क्या बोलते हैं, एनीमिया बोलते हैं, अकॉर्डिंग टू डब्ल्यू एच ओ, ठीक है। तो <coughs> ये सारी चीजें थी। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। अगला, अगला क्वेश्चन है Rockies mount, Rocky Mountain fever. Rocky Mountain fever ये अक्का, अक्का, अक्का नहीं है, ये O double C U R S occurs होता है इसका, ठीक है। तो रॉकी माउंटेन फीवर किससे होता है, तो मैं बता दूं आपको कि रॉकी माउंटेन जो रॉकी माउंटेन फीवर होता है वो किसके कारण को, पहली बात है C A U S E D caused by, ये किसकी वजह से कॉज होता है। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं, अपन ले लेते हैं, चेंज कर लेते हैं, ये क्या था।
ठीक है, अपन बात करते हैं कि रॉकी माउंटेन होता है, रॉकी भाई जो कहाँ है माउंटेन पे चढ़ गए हैं। रॉकी भाई माउंटेन है, वो फीवर जो होता है, ये जो फीवर है ये क्यों होता है, कारण क्या है? तो इसका जो बैक्टीरिया होता है, ठीक है, ये किसकी वजह से होता है? ये बैक्टीरियल डिजीज होती है, ठीक है, ये क्या होती है? एक बैक्टीरियल डिजीज होती है, ठीक है। और इसका पॉजिटिव एजेंट कौन है? रिकेटसाई, रिकेटसाई, रिकेटसी, रिकेटसाई, रिकेटसी इसका क्या है? पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है, इसका नाम भी अजीब है, ठीक है, रिकेटसाई रिकेटसी इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म जो इससे फैलता है। ये कौन है? ये बैक्टीरियल डिजीज होती है, ठीक है। अब ये स्प्रेड कैसे होती है, ठीक है, ये जो अकर्स बोल रहा है, ये बोल रहा है कि ये S P R E A D spread फैलती कैसे है? ये फैलती है टिक से। अब टिक क्या होते हैं? टिक होते हैं डॉग टिक या वुड टिक। वुड टिक, टिक होते हैं छोटे मोटे कीड़े मकोड़े होते हैं, ठीक है, छोटे छोटे कीड़े मकोड़े जो उड़ते हैं, ठीक है, देखा होगा भी, बहुत छोटे छोटे होते हैं जो उड़ने का काम करते हैं, उसको बोलते हैं टिक, ठीक है। ये किससे फैलता है? ये टिक से फैलता है, ठीक है। कौन कौन ये फैलता है? किससे? टिक से फैलता है। इनका जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म होता है रिकेट्सा है, रिकेट्सी होता है, ठीक है। और इसके अंदर होता क्या है मैं बता दूं आपको, इसके अंदर पेन होता है, दर्द होता है। दर्द कहाँ होता है? दर्द होता है अपने हेडेक के अंदर, हेड के अंदर हेडेक होता है इसके अंदर, ठीक है। मसल्स पेन होता है, मसल्स पेन होता है, ठीक है। स्किन अपनी जो त्वचा है, जो अपनी स्किन है, ठीक है, स्किन जो अपनी चमड़ी है, इसके अंदर क्या हो जाता है? रैशेज पड़ जाते हैं। रैशेज मतलब रैशेज लाल लाल हल्की हल्की रैशेज पड़ जाते हैं, स्किन छिलने लग जाती है, ठीक है। और इसके अंदर एक बुखार आता है जो बहुत ही क्या होता है, ये बुखार होता है वो हाई फीवर का बुखार होता है। हाई फीवर बोले तो बहुत तेज बुखार होता है, ठीक है, मसल्स पेन होता है, ठीक है, स्किन के अंदर रैशेज पड़ जाते हैं। अब दूसरी बात, अब भाई ये तो हो चुकी है, ये डिजीज हो चुकी है, रॉकेट, रॉकी माउंटेन डिजीज हो चुकी है, हो चुकी है जो अपने रिकेट्सा भाई और रिकेट्सी भाई ने करी। अब इसका ट्रीटमेंट क्या होगा? अगर एज ए फॉलो अपन ट्रीटमेंट इसका फॉलो करें तो doxy C Y C double I doxycycline and chloramphenicol, phenicol, ठीक है, ये डॉक्सीसाइक्लिन क्लोरोफेनिकॉल है, ये इसकी क्या है डीओसी, ये ले लो और इसका ट्रीटमेंट हो जाएगा, डॉक्सीसाइक्लिन और क्लोरोफेनिकॉल। तो रॉकी माउंटेन डिजीज टिक से फैलती है, मैं बता दिया। और इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म रिकेट्सी, रिकेट्सी होता है, इसको स्टार लगा लेना रिकेट्सी भाई को, रिकेट्सी भाई को, ठीक है, ये आने के चांस दिखता है। और इसके अंदर क्या होता है, फ्लू लाइक सिम्टम होता है, फीवर होता है, मसल्स पेन होता है और हेडेक होता है, ठीक है, स्किन के अंदर रैशेस पड़ जाते हैं, ठीक है, और भूख नहीं लगती, वॉमिटिंग एंड नोजिया होने के चांस रहते हैं इसके अंदर, रॉकी माउंटेन डिजीज के अंदर, ठीक है। तो अब जो ये डिजीज, इसको प्रिवेंशन के लिए अपन क्या कर सकते हैं? प्रिवेंशन के लिए जो क्या है, जो टिक, जितने भी टिक्स वगैरह होते हैं उनसे प्रिवेंट करना है, बस यही प्रिवेंशन है, बचाव ही उपचार इसका आंसर होता है। अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अरे ये क्या हो गया, अगला क्वेश्चन है Minamata and itai itai disease, what is this itai itai? ठीक है, अपन बात करते हैं मिनी माता, ये मिनी माता कहां से आ गई? ये Minamata and itai itai disease caused by metallic water pollution. Okay, ये क्या है? ये एक तरीके से मेटालिक वाटर पॉल्यूशन की एक डिजीज है। मेटेलिक, मेटल, मेटल से होने वाली वाटर पॉल्यूशन की एक डिजीज है जिसका नाम क्या है? मिनी माता एंड इटाई इटाई। ठीक है, याद रखना है। Are caused by the following metal, इनमें ओके ओके ये बोलना चाहता है कि मिनी माता और इटाई इटाई डिजीज है जो मेटालिक डिजीज है, इनमें से कौन से मेटल होते हैं जिनकी वजह से ये डिजीज होती है। ठीक है, तो पहले मिनी माता डिजीज के बारे में अपन बात करना है। ठीक है, तो मिनी माता इसके अंदर दो डिजीज है, पहली ये और दूसरी। तो मिनी माता के अंदर अपन बात करते हैं, मिनी माता क्या होती है? मिनी माता का दूसरा नाम है चीजो, चीजो मिनी माता डिजीज। ठीक है, चीजो मिनी माता डिजीज जो कि क्या 1956 के अंदर जापान में आई थी। ठीक है, और इसका ये करती क्या है? ये करती है न्यूरोलॉजिकल, न्यूरोलॉजिकल सिंड्रोम पैदा करती है, मतलब न्यूरो, न्यूरोलॉजिकल जो अपने ब्रेन्स वगैरह होते हैं इनको डिस्टर्ब करती है। ठीक है, और ये मेनली सीवियर कब होती है? ये जब होती है ये mercury, M E C U R Y, mercury की poisoning, P O I S I O N I N G, mercury की जब पॉइजनिंग हो जाती है। अब मरकरी को अपन लिखते हैं एच जी बी पी लिया होगा, उसके अंदर जो मरकरी का जो पारा होता है वो एच जी के अंदर ना पाया, तो मरकरी पॉइजनिंग होती है, उसके अंदर ये मिनी माता डिजीज होती है। अब सबसे पहली बात इनके अंदर देखो आप मरकरी का, अरे यार इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी, सहारे में मरकरी दिया। चलो ठीक है, फिर इटाई इटाई डिजीज के बारे में अपन जान लेते हैं। तो इटाई इटाई डिजीज क्या होती है? 1956 में जापान में आई थी। ये कौन? मिनी माता, ये कोई अपनी छोटी माता नहीं है, ठीक है, ये बड़ी माता नहीं है, ये मिनी माता है जो उन्नीस जापान की माता है। अपनी छोटी माता और बड़ी माता चिकन पॉक्स और स्मॉल पॉक्स कहा जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं अपन किसके बारे में, अपन बात करते हैं, अरे यार हो जा तू, अपन बात करते हैं किसके बारे में, अपन बात करते हैं itai itai, I T A I, itai I T itai itai की डिजीज, अरे ये भी कहाँ की है? अब इटाई इटाई क्या होती है भाई? इटाई इटाई हर्ट, ठीक है, इटाई इटाई का अर्थ क्या होता है? It's hurt, H U R T S, hurts, मतलब आपको मैंने हर्ट किया है। मतलब इटाई इटाई डिजीज होती है, इसका अर्थ ये होता है कि इसको हर्ट हुआ है, इटाई इटाई का अर्थ क्या हो गया कि हर्ट्स हुआ है, मतलब ये डिजीज क्या करती है, ये भी न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स पैदा करती है, ये भी मेटल से फैलती है और ये क्या करती है, ये डिजीज अटैक्सिया हुआ, नमनेस हुआ, मतलब दोनों मिला के जो एचजी और पारा वाला जो मरकरी और ये इटाई इटाई डिजीज है दोनों मिलके क्या करती है, अटैक्सिया करती है, नमनेस करती है, न्यूरोलॉजिकल जितने भी सिम्टम्स होते हैं, weakness, muscles weakness, narrowing field vision, जो फील्ड का विजन होता है वो नैरोइंग हो जाता है, ठीक है। और जो अपनी स्पीच होती है या जो हियरिंग कैपेसिटी उसको डैमेज करती है। जो इटाई इटाई है, ओके, जो इटाई इटाई डिजीज है, ठीक है, वो इसका अर्थ क्या होता है, हर्ट करना होता है किसी भी चीज को, किसी भी पर्सन को हर्ट करना होता है, इसके अंदर न्यूरोलॉजिकल सिंड्रोम आता है। और जो इटाई इटाई है इसका अर्थ ये कहाँ से लिया गया, ये किसकी पॉइजनिंग होती है, ये कैडमियम, कैडमियम, कैड, कैडमियम की पॉइजनिंग क्या करती है, पॉइजनिंग क्या करती है, इटाई इटाई डिजीज कॉज करती है। तो इटाई इटाई कैडमियम हो गया, कैडमियम सीडी और मरकरी हो गया एचजी, ठीक है। एचजी और सीडी की जो, एचजी और सीडी की जो डिजीज है, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, मिनी माता, और क्या बोलते हैं, मिनी माता और इटाई इटाई डिजीज करती है, जो मेटेलिक डिजीज होती है जो वाटर पॉल्यूशन की वजह से फैलती है। तो इसका answer, answer will be goes on answer A. अगला क्वेश्चन देखते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन, अब आज का जो क्वेश्चन सेशन था वो यहीं पे अपन क्या करते हैं, विराम देते हैं। आप जितने भी जने इस अपने चैनल को शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिए, जितने भी अपने साथी हैं उनको भेज दीजिए। और जो आने वाला जो एग्जाम है, ठीक है, 3 मार्च को सीएचओ का, उसके लिए अच्छे से प्रिपेयर रहेगा। और जो रही बात एनएचएम वाली, ठीक है, एनएचएम जैसा पेपर नहीं आएगा, पहले बता देता हूँ, ओनली फॉर 10 क्वेश्चन से ज्यादा एनएचएम जैसा पेपर नहीं आएगा, ठीक है। सीएचओ, सीएचओ के हिसाब से आएगा, जो आज तक आपने देखा है पेपर उसी हिसाब से पेपर आएगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद और थैंक यू।